नमस्कार प्यारे चात्रों मैं निग्मल कुमार आप सब्सक्राइब को आपके ही यूटूब चैनल दासक्स सेंटर में गवाफिद से दिल से स्वागत कर रहा हूं तो दोस्तों चलिए हम लोग पठा के सीलेबस को आगे बढ़ाते हैं तो पठा के सीलेबस में आपको आगे पढ़ना है केत्की पूल यह आठ नमर में देखिए यहां पर लिखा हुआ है क्यत्की फूल आपका सीलेबस में पढ़ना है किताब में केत्की पूल लिखा हूआ जिसके लेखक कोन है ये देर्यान दे लिए यह लोग को कि intentions कि इन्होंने लिखा है इस केटी फूल तो चलिए देखते हैं केटी फूल तो किताब में आपका लिखा हुआ था शागर गुर्ख्या और केटी फूल तो देखे बोल रहा है कि एक समय के बात लागे मतब एक समय का बात है नियुकमलिक राजे है का लाजा का नाम सही कर देखे दीक तो राजा नियुकमलृ क्या भग राज्यほう मतलब लेखे बसक्राजी में'm नाम्तेप्पा नामट्र नाम थे लुके rament सभी लेकिन जो है उसका नाम सभी लोग साइब즈 और नहीद एक दिन का वात को सब्सक्राइब करता सब्सक्राइब को उस सुम्हें नदी में देहा। उसने कि एको फूल वहाइल आवेशने देख लए मतलब फूल को उधाग से बहते बहते आतिर में देखा है औकर मन ना ये मान लाए, उसका मन जो है नहीं माना और उ oni नदी जाग दै उल्वा उठाये निलाए और उसने किया कि नदी में पूद गिया और उस पूल को उठा लिया वो जो फूल था वो क्यफ्की का फूल था मतलब वो फूल कितना सुन्दर देखने में है उसका महक भी उतना सुन्दर है तेपा दीन भर उप फूल के संगे राख ले तेपा इसने क्या कि दीन भर इस पूल को अपने साथ में रखा लेकिन दीन भर उसने रखा लेकिन उस पूल मलीन नहीं हुआ मतलब है कि फूल मुर्जा नहीं दीन भर उसको अपने साथ रखा लेकिन वह फूल जैसे का पैसे राख सांज पहर जखन घर भुर है लाग लए तक्षन फुलवा राजा गौबर डिंग है गाड़ जब साम हो गया सांज सांज पहर मतलब साम को जब वह घर लोटने लगा वह चागर उगर जीमा दे दिया अपना गौला को गौला मतलब मालिक हो और उसके बाद वह इस पुल को लेकर गौबर डिंग है मतलब राजा का जहां गौबर फेका हुआ तो वहां पर गौबर डिंग में गया और पुल को गाड दिया मतलब गढ़ा फोड़ा गौबर में उसको रख दिया दोसर दिन विहानी डिंग वे गौखी जायत समय उप फुलवा उठाए ले तो दूसरा दिन जब उस डिंग में जहां रखा था वहां से पुल को दूसरा दिन जैसे सुबह गौखी जाता उस तो फिल से वहां से उठा लेता दीन भर संगय राखल बाद सांज पहर भुरक समय राजा गौबर दिंग में फिर गाड जाने लगा तो किर वही राजा के गौबर दिंग में उसको किर गाड दिया यौा पोल के है राजा गौबर दिंग में नinsi पवा एक दिन क्या हुआ कि जैसे ही राजा का गौबर दिंग गिया वहां पर फूल उसे नहीं मिला वो दिन राजा की नोकरानी टेपा से पहले गवाबर दिंग गेली और केत्की फुल के उठाए लएगें देखे एक दिन का हुआ कि भई उस दिन उसको तो फुल मिला नहीं तो उसका कारण क्या था कि राजा की नोखरानी इना टेपा से पहले yeah मतलब टेपा से पहले वह लोगोडिंग में गई और उत्याधी का फूल को वहाँ से उठा ली इसलिह उसको तो मिला नहीं टेपा फूल टेपा फूल चोरिक कौनं हो पचछोर नहाय तेपा का जो फूल का चोरी हो गया इसका कोई भी पता ही ने चला कि कौन ले गया नहीं ले गया तो फिर फिर से गोर्थी करने के लिए चला गया राजा केट्की फूल देख मोहिद भईया good so Raja ने उस पेट्की के फूल को देख कर पुरा मोहिद हो गया क्योंकि वह फूल बहुती AdvSla नहीं रहता पुरा सुन्दर लिख रहता उतना सुन्दर महद था और उचले तो नौकरानी कही देले जही फूल हमें तो हर गौबर डिंग में पाए लो तब राजा ने पूछा उससे उस नौकरानी से भई आपको ये फूल मिला कहां तब उस नौकरानी ने कहां क्या का दिया देतो कि ये जो फूल एक एत्टी कहा ये मुझे आपके गौबर डिंग से मिला जहां पर आपका गौबर रखते हैं न वहां पर ये फूल हमको मिला राजा सब लोग के एकक कर पुछला है मैं तु केव नाए तहला राजा ने क्या क्या लाइन पकड़ के करके सबसे पूछा कि भाई वहां पर फूल किसने रखा था लेकिन कोई ने नाम नहीं लिया कि उपूल को यहां पर मैंने रखा था जया उ खूल के रातल है मतलब कोई कहा ही नहीं कि मैंने उस फूल को महां पर रखा है राजा के पास सब ही लोग गया लेकिन यही आदमी यह जो टेपा गुर्ख्या है यही राजा के पास नहीं गिया थे राजा राजा के लोग टेपा डाय कांगा तब राजा के आदमी उने क्या किया उस टेपा गुर्ख्या को बुला कर लाया तब टैपाने कहा कि तुम जाओ यहांँ है और इस फोल का जोड़ा को लेकर आ। पूलेर जोड़ ना आने पार लें तो राज से निकाल दोगो और इस पूल का जोड़ा अगर तुम नहीं लापाओगे तो तुमको मैं अपने राज इसे निकाल दूँगा तुम को अपना आधार राज दे देंगे और आपन वेटी से भीहा देगो और तुमको अपनी वेटी से हम साधी करा देंगे जो एक दूपाला चीरा लएले भंडार से एक दूपाला मतलब देंखता है जर खंड van अंना है के लुपार है तो पूर से तुम्हार कर देंगे। और लेकर राज भी देढे और अपना बेटीं से क megapy क्या होता है untuk Recak Co ourاز oh I am get out the stream camera अई लुद राजा को कंधने णे कारतेगा उसने गोलग多 जो राजार को साथ से लोगता है अग अब जहाँ उसको फूल मिला था अब वहाँ नदी किनारे चलते चलते एक जंगल में पहुंच गया विचारा यह जहां पहरेदार उकरा जाई के रोज देले जहां पर जंगल का पहरेदार था उसने इसको रोप दिया उसने गोर्फ्या को कहा कि आगे जाना तुमारे लिए खतरा है गोने अगो रच्छसिन है जंगल में रच्छसिन है वो निवास कर रही अगर तुम आगे जाओगे तो तो तुम्टो भुठा जाएगी तब टैपा ने कहा कि मुझे मरने का कोई डर नहीं है भई भूरब तो राजाएं ना छोड़त एकर से बैस कामेक आगूई परियासें मोरों उसने कहा कि अगर यहां से घूम जाएंगे तो राजा तो ऐसे हमको मर देगा यहां से बाहर कर देगा इससे अच्छा है कि काम को आ तो यहीं टैपा आगू बाढ़ गया थोड़े दूर गयल पर एक और आच्छा सिन जोड़ा सा दूर जंगल की और बढ़ा उदर से राज्छास्नी जो है डौका फारल डौका फारल मतलब अपना मूँ खोल कर पुरा मूँ खोल कर इसको खानने के लिए इसके तरफ को सिन्हें के लिए कि मॉने का नंजा है मोशी किसको करते हैं मम्मी की बानको मौसी करते हैं था इस जट से राचछ स्रीस्ता जोड़ लिया और का मौसी हमें मौसी मैं हूं तो है नाची नहीं पर ले तुमने मुझे नहीं पार्चान पाया दो मायत और खातिर शओड़ा प पर आप तो तुम्मा लिये जा लो तब इसने भी अपना बात बदल दिया कि भाई हम तो खाने के लिए जा रहे थे लड़का तो अपने मुझे मौझी का रहा है तो इस नखी जो राच्छासनी उसने भी बात पलचके कहा कि मैं तुमको नहीं पाचान पाया बेटा मैं तो त तुम्मा लेने के लिए जा रहा था उदर कि यतना कहीं क्या हूँ चीवडात गाएट उठाए लेहाई इतना काकर वो जराच्छासनी था उसने चूड़ा जो दिया था गांट में बांधावा और चूड़ात उठा लिया है ना भो रहे हैं उसने क्या क्या उठाके मुझ म हे जूड़ा खा रही थी वेचारा इसने क्या किया अपना टांगा टांगा उठाया ऐख लताया और जट कि में वहां वो में अ brigूं इसका क्या और आगु चला तटेपा ने क्या क्या राच्छास्नी तो मर गई तो उसका कान काट लिया और आगे बढ़ गई अब आगे देखते हैं क्या हो रहा है बोल रहा है कि जखन तो देशक राजा है राच्छास्नी को मार दिया और यह विश्वास हो गया उसको जै राच्छास्नी को टेपा ने मार रहा है तखनू फूस भाई आपन छोट वेटी के अपर लिहा दे गया तब उसने क्या गिया इस टेपा के साथ राजा ने अपनी छोटी वेटी का साधी कर दिया टेपा विदाय नहीं लेंगे नक्रूल premi कि मैं कैदकी का खूल खूझने के लिए हूं फूल लेकर जैसे घुणूंगा उस समय बिदाई लेंगा चलते चलते यह को दौसर राज पहुंच है चलते चलते हुगा क्या फिर दूसरा राज पहुंच गिया तो देखे है जै सब काइंद्रा में तब उसने देखा कि सभी लोग वहां पर रो रहे हैं तो राज्यक राज और बेटा के बांचाय जत्वए उक्रा एक निसारा राज देवए और आपन बेटी संग भी हाँ तब उस राज में भी क्या होरा भाए डोल नगाडा पीटा जा रहा आदमी को जनकारी दिया जा रहा है कि जो इसके बेटे को बचा देगा उसे एक निसारा राज मतलब एक राज होगा उसको देदेंगे और अपनी बेटी से उसका साध्य करा देंगे और नाए पर लें तुँ वैद के जान से मेर देवे और अगर वह बैद मतलब कहा जैतो ड॑क्टर आज के जमानी का उसमें वैद का इलाज चलता था अगर वह बैद इस बच्चे को जिन्दा न नहीं है यहां पर मर जाए घर जाकर हमको राजा मार दे परयास कर लो नुक्सान की परियास करने में नुक्सान क्या है ऐसे भी तो हमको मरना है यहां राजा मार दे हम तो मरना ही लेकिन एक बाद पर्यास कर लेते हैं जो होगा देखा जाएगा पूराजा के आपन जोजना बतवल इसने राजा को अपना जोजना बताया और से मताबिक कमार साथ में तोफ जलडया उसरा जैसा जैसा बताया मुतादीर को इसको कई इन अपने बेटे को शंशाम ले गिया और संशाम में जाकर जमीन गार दिया अपना वेटा इपा कूओ तब टेपा का किया हुआ ही समसान घाट में ही का किया यह का दूभा लिया तो यही है कि उसने एक दूभा लिया मतल्ब चोटा पहिना मतलब चोटा पहिना और लेकि समसान घाट में नुका आई रहा है अधी राज को जो डाकीण किचिन भुड़े लोग जो होता है वो लोग आ रहा है और तू राजकुमार, और तू राजकुमार से, राजकुमार के गाढ़ा से बाहराए, साफ सुतर के एक और जड़ी सुंगार बाचाए देया, तब उन लोगों ने क्या किया, कि भाई ये जो डाइन कीचिन आया, उन लोग राजकुमार को, उस समसान घाट में जहां दापन आया गया, तो वहां से इन लोग उठाया, और उसको साफ सुतरा किया, और एक जड़ी सुंगार इसको दीवन इसको बचा दिया, मतला वो जिन्दा हो गया, अपर से खेलल वाद, फिर दौसर जड़ी सुंगार मौराए, फिर गाड़े, उसके बाद क्या क्या है, उसके तब टैपा ने देखा कि भाई एचा एचा हो रहा है, तब उसने का किया, छुप छुप के दोनों जड़ी को इसने चुरा लिया, और लगवे है, कांसा के दुभा के जोर जोर से बज़ा लिया, और कांसा के दुभा को जोर जोर से बजाने लगा, तक ही आवाज बहुत ज अब डाकिन किचिन सब ढ़ाएं जाना तब डाकिन की जो लोग इतना जोड़ें बजा रहा है उन लोगों ने सुना और वहां से भाग निकले अब के आठार राज कुमर के अब कि आज कुमार के जिया जैंडिया तुसरा एक लड़की से साधी करके साधी कर लिया मैं तो टेपा विदाई नहीं लेकिन यहां भी विदाई नहीं लिया और आगे बढ़ जा रहा है अपना केक्टी का फूर की तलास में यह आगे बढ़ जा रहा है चलते चलते अगो अड़कुजल वने पूंट गया है अड़कुजल वन मतलब पूरा जंगल ही जंगल कहीं पर चलने का रास्ता नहीं पूरा जंगल जाड़ से भरा हुआ तो वहीं चलते चलते वह एक इस जंगल में पहुंच जा रहा है वहां देखे है एगो सुन्दर बेटी चोवा धेकवा जुकर है ना वहां पर देख रहा है एक सुन्दर लड़की धेकवा जुकर है धेलवा जुकर है धेलवा जुकर समझते हैं मतलब जूल जूल रही है तो वह जो है जूला जूल रही है और उसी के पास में केटकी का फूल है वह भूजह पा रहे है ज़ा हूँ बेटी छोगा राक्षसनेक बेटी लागे तब उसमझ गया कि यह जो लड़की है वह कोई और नहीं यह राक्षसनी का बेटी है आप करत की आखिर अपर मुर्यक तो आईये है अब यह लड़का सोच रहा है वह मैं क्या करूँ अब तो मुझे मर नहीं है चाहे यह राच्छसनी हमको मार दे चाहे राजा हमको मार दे लेकिन हमको तो मर नहीं है वह बेटी छवाठीन जा है तो वह टेपाक देखिक मोहित हुए जाए जैसे ही वह लड़की के पास गया तो इस टेपाक को देखकर उड़ाच्छसनी की जो लड़की ती हो पुरा मोहित हो जाती है और अपर से विहा करेक पो जाए तब उसने बोला कि भाई उससे साधी करनी है मुझे किसे टेपा से राकस राकसिन आवहक तकन अपर बेटी गाहना गुरिया सबलाई टेपाक संग भाई जब राक्षस और राक्षसनी वहाँ पर आते हैं दोनों जन का विकाय किया इसकी बेटी को लेकर वहां से गाहना गुरिया लेकर कर इसकी बेटी भाग रिए गाहना गुरिया जितना था सब लेकर लेकर छाओक के साथ भाग जासे है आपन बुद्धी से दुयो और राच्चस राच्चसनी के मार दे है तब ठेपा ने कहा किया अपना बुद्धी से इस राच्चस को और राच्चसनी को मार देता है और केट की कुल संग राच्चसनी के सुन्दर बेटी संग भुरे है और उसने कहा किया भाई राच्चसनी के यह सुन्दर बेटी को लेकर गून के आ रहा है राजाग बेटी कि अगौद्ध करा सला देवाद ने इसको बिदाकर कर ले जाना है तो राजात की बेटी ने उसको सला देता है उसके बाप के पास क्या है यह सवाना का मुंगरा है फालमान की तरह मुंखरा की तरह रखा जाता वही ऐना तो सोना का मुंगर है उसके पास सिता विदायक समय माइंड लिये उच्छने का आज जम्टा हो जब नामलievous मुंगर मांड ना व्यसमय क्यास दिए समय कैनल मुंगर मांगे इनंद को bonds how और विदाई करके भूम के आए फिर दोसर राजा के पास एको का लड़की विदा कर लिया आपके दूसरा साधिक या था वहाँ पर जा रहा है तो अपर बैटिंग कहा ही जो अपर बाप फिन एगो बाड़ी एगो बाड़ी अथनी रहा है और एगो अथिक खड़क सेटा हांतिक हा एगो बाड़ी हांति है मतलए एगो बहुत बड़ा हांतिक खड़क है ऐक हांति का जो दात होता है कि बड़ी हतनी ले लिए और हांती का खड़क लेकर चाइरो जन चाइरो जन हतनी को पर वैस के आपन राज बुरह है चार लोग आपकोन को ने वाई देखो एक नमबर के दखे को एक कौन हो गया टैपा हो गया पहला दूसरा वो राज्चसनी का बेटी हो गई ठीक है तीसरा जो राजा से साधिक किया था जो सवना को मुंगरा दिया हूँ हो गया और चौन था ये हाथी का दात और हत्ली दिया वो यह चारों को लेकर उसने अपनों सी हाथी पर सवार होतर टैपापिर अपना राजा गया राजा केट्किक फूल पाए उस हवे हैं राजा इस केट्किक फूल को पाकर बहुत ज़्यादा क्तुस हो गिया और आपन बेटी सेंग भी हाद देगे और उसने जो वादे के मुताविक जो कहा था कि हम तुम लेकर आओगे तो अधाराज भी देंगे और अपनी बेटी से तुमारा साधी करा देंगे तो अपना बेटी दो उसको साधी ही करा दिया आधाराज देत है और आधाराज भी сकों को देyrता है टेपा आपन भुद्धी वाल और इमत से सब जग सफल घेल हो जागा है टेपा अपना भुद्धी और दिमाग से सबी जगा सफल हो गया और तीनों बहुप संग हसी कुछी रहे लागे हो और टेपा के तीन उगों पतनी के साथ आदमी एक पतनी ने रख पता है 15 पतनी के साथ अपना बुद्धी विवेक के साथ फूस रहने लगा तो यहीं है दोस्तों केत्की का फूल जो आपके जी एससी के सिलेवस में है तो आपको मैंने एक एक करके तोड़के पूरा यह जो लोग करता है वो केत्की का फूल खत्म कर दिया अब यहां से आगे भी हम लोग बढ़ेंगे तो मुझे यहीं पर आप विदा दें ज्यादा बोलना मेरे लिए उचित नहीं होगा आप पढ़ें आगे बढ़ें जय हिंद जय भारत जय जार्थांड़